आज मैं तीन BATCHES अनाउंस कर रहा हूं। विजेता बैच क्लास इलेवंथ के लिए है, रामानुजन बैच क्लास ट्वेल्थ के लिए है, पावर बैच ड्रॉपर स्टूडेंट्स के लिए है। ये तीनों ही तीनों BATCHES मैंने छह से सात महीने की प्लानिंग के बाद लॉन्च किए हैं। इन BATCHES के ऊपर मैं छह महीने हो गए काम करते हुए, पीवाईक्यूज के शॉर्टकट बनाते हुए, प्रॉब्लम्स के शॉर्टकट बनाते हुए, थ्योरी के जो हार्ड कॉन्सेप्ट्स हैं, हार्ड फॉर्मूला है, उनको कैसे सिंप्लीफाई करके आप तक पहुंचा सकूं और हर चैप्टर के साथ आपको प्रेम हो जाए उस तरीके से उस चैप्टर को मैं आप तक पहुंचा सकूं, पढ़ा सकूं। तो ये तीन BATCHES आज मैं अनाउंस कर रहा हूं। बच्चे मुझसे फॉलोअप ले रहे थे पिछले लगभग कुछ बारह महीने से कि सर आपके ईयर लॉन्ग BATCHES हैं क्या, कंप्लीट कोर्सेज हैं क्या, तो मैं कोई जवाब नहीं दे पाता था। बहुत सारे मेल्स और मैसेजेस आते थे। तो बहुत लंबी प्लानिंग के बाद ये तीन BATCHES इलेवेंथ, ट्वेल्थ और ड्रॉपर्स के लिए मैं आपके लिए लेकर के आया हूं। बहुत मजा आने वाला है, हर कॉन्सेप्ट को सिंप्लीफाई करके खोल के पढ़ाने वाला हूं। अगर कोई कहता है कि मैथ्स मुझे समझ में नहीं आती, मैथ्स से मुझे डर लगता है, हर कॉन्सेप्ट को सिंप्लीफाई करके बता दूंगा। एक चीज आपसे चाहिए, मेरे लेक्चर्स देख लेना, मेरे लेक्चर्स टाइम पे देख लेना, हर लेक्चर को देख लेना, आप तक मैथ्स बहुत सिंप्लीफाई करके मैं पहुंचा दूंगा। प्रॉब्लम आपसे सॉल्व होने शुरू हो जाएंगे। कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जिससे मैथ्स होता नहीं है लेकिन करने की चाह है, जो सोचता है या सोचती है कि हाँ यार करना तो है, JEE Main अच्छा करना है, JEE Advanced अच्छा करना है, मगर मैथ्स में प्रॉब्लम आती है, तो मैं ये बात गारंटी से बोल रहा हूं, इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स को बिल्कुल जहां टेंथ आपने छोड़ा है वहां से उठा के एक एक कॉन्सेप्ट को खोल के बताऊंगा। बारहवीं क्लास के स्टूडेंट्स को कैलकुलस हो गई, प्रोबेबिलिटी हो गई, वेक्टर थ्री हो गई, इतना डिटेल में खोल के बताऊंगा कि हर चैप्टर पे आपकी ग्रिप होगी। टेस्ट का कोई भी सवाल आप कर सकते हो। पावर बैच ड्रॉपर्स के लिए है, बहुत सारे सवालों को उछाल उछूल के करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट को हम करेंगे, सब चीजें रिवाइज कर लेंगे। तो तीनों BATCHES की और डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको दूं उससे पहले ये BATCHES मिलेंगे कहां बता देता हूं। हम एक ऐप लॉन्च कर रहे हैं जिसका नाम है रैंक बडी, है ना। वेबसाइट कुछ दिनों के बाद लॉन्च होगी, आज मैं ऐप का अनाउंस कर रहा हूं। RankBuddy App लॉन्च कर रहे हैं। अभी ये ऐप सिर्फ आपको Google Play Store पे मिलेगी, तो आप Google Play Store से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और इस ऐप का डाउनलोड करने का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल रहा हूं, ठीक है ना। डाउनलोड करने का जो लिंक है वो आप डिस्क्रिप्शन में देख लो, ठीक है जी। हमारे जो तीनों ही तीनों BATCHES हैं ना, इन तीनों ही BATCHES के अंदर मैंने एक हजार से ज्यादा सवाल प्लान किए हैं जो शॉर्ट टेक्निक्स के थ्रू आपको समझाऊं। जब मैं सवालों को शॉर्टकट के थ्रू आपको समझाऊंगा तो आपको सोचना आएगा कि कैसे हम शॉर्टकट से सवालों को सॉल्व करते हैं, कैसे हम बिना कंप्लीट सॉल्यूशन लिखे हुए एक सही ऑप्शन को टिक करते हैं। तो इन तीनों ही BATCHES में कम से कम एक हजार सवाल मैं ऐसे करवाने वाला हूं जिनको आप शॉर्ट टेक्निक्स के थ्रू सॉल्व कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट होता है पीवाईक्यूज को शॉर्टकट से सॉल्व करना। भाई अगर प्रीवियस ईयर के सवाल आप शॉर्टकट से सॉल्व करना सीख लेते हो तो आगे आने वाले सवाल भी फिर आप कर सकते हो। तो पीवाईक्यूज में भी बहुत सारे ऐसे पीवाईक्यूज आपको दिखाऊंगा जो छोटी छोटी बातों से ही सोल्व हो जाते हैं, तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि यार मैथ्स का पेपर एक कम टाइम में भी सोल्व किया जा सकता है, एक घंटे के अंदर पेपर सोल्व हो सकता है, लेंदी पेपर नहीं होता, ठीक है। क्योंकि स्टूडेंट्स मैथ्स में काफ़ी स्ट्रगल करते हैं, तो मैंने बहुत शॉर्टकट डेवलप किए हैं और आपको मजा आएगा प्रॉब्लम सॉल्व करने में, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि हार्ड कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो सिंपल करके आप तक पहुंचा सकूं, कॉन्सेप्ट्स को विजुअलाइज करा सकूं, दिखा सकूं कि हाँ देखो यार ये बात ऐसे ऐसे करके होती है, स्टेप बाय स्टेप करके एक बड़ी बात को आप तक पहुंचा सकूं, समझा सकूं। तो हार्ड कॉन्सेप्ट्स को हम बहुत सिंपल सिंपल करके सीखेंगे, ठीक है। फॉर्मूला वगैरह काफ़ी होते हैं, जैसे इंटीग्रेशन में होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री में होते हैं, है ना। कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिनमें फॉर्मूला का एक बंडल होता है, तो वहां पे फॉर्मूला से परेशान होने की जरूरत नहीं है। फॉर्मूला को याद करने की राइट टेक्निक्स होती हैं, कुछ तरीके होते हैं जिनसे हम फॉर्मूला को अपने दिमाग में रख सकते हैं बिना भूले हुए। तो फॉर्मूला की शीट्स हो गई, है ना, चार्ट्स हो गए और फॉर्मूला को याद करने की टेक्निक्स हो गई, सारी चीज़ें मैं इस बैच में दूंगा। कहने का मतलब ये है कि मेरी आ, ये फीलिंग है कि यार मैं आपको मैथमेटिक्स की हर वो नब्ज जो बच्चा पकड़ना चाहता है आपको पकड़ा दूं, ठीक है। तो तीनों ही बैचेस में ये सारे काम हम करने वाले हैं, तो मजा आएगा पढ़ते हुए। बैच वाइज कुछ बातें बता देता हूं आपको, जैसे विजेता बैच जो है वो नाइन्थ ऑफ अप्रैल से मैं शुरू करूंगा। कुछ दिनों के बाद नाइन्थ ऑफ अप्रैल को मैं एक ओरिएंटेशन सेशन लूंगा कि यार कैसे कैसे अपन पढ़ेंगे, अगली क्लास में आपको कैसे रेडी होके आना है क्लास के लिए, सारी बातें बताऊंगा। नाइन्थ ऑफ अप्रैल से शुरू करेंगे और दिसंबर शुरुआत के अंदर इस बैच को अपन कंप्लीट कर लेंगे, है ना। वैलिडिटी क्या है, टिल जेई एग्जाम तक आप इस बैच को एक्सेस कर सकते हो, तब तक एक्सेस चाहिए आपको हर रोज छः बजे ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को विजेता बैच में, ठीक है। एक दिन हम क्लास अटेंड करेंगे, जैसे आज के दिन क्लास अटेंड कर ली तो अगले दिन आपको उस क्लास के प्रॉब्लम सॉल्व करने होंगे, ठीक है। तो क्लास के बाद मैं आपको एक प्रैक्टिस शीट दूंगा, एक ट्यूटोरियल दूंगा, है ना। उस प्रैक्टिस शीट से आप हमारी जो क्लास है उसको मजबूत कर लोगे और उसके सोल्यूशन भी आपको मिलेंगे, ताकि जहां आपको डाउट आए आप सोल्यूशन देख करके अपना डाउट क्लियर कर सको, ठीक है। और सोल्यूशन भी बहुत तमीज से लिखे होंगे, step one, step two, step three, है ना। आपको ये समझ में आ जाएगा कि हाँ यार इस स्टेप की वजह से ये सवाल मैं कर नहीं पा रहा था या पा रही थी, ठीक है। तो सोल्यूशन भी जैसे किताबों में लिखे होते हैं वैसे सोल्यूशन नहीं, अमेजिंग सोल्यूशंस दूंगा मैं, ठीक है। ऑब्वियसली लेक्चर्स हमारे ऑनलाइन होंगे, है ना। JEE Mains and Advanced फोड़ना है तो ये कोर्स आपके लिए है ही। डीपीपीज होंगे, क्लास के बाद बता चुका हूं, टेस्ट होंगे ही, जैसे ही हमारा एक चैप्टर खत्म होगा तो मैं अनाउंस कर दूंगा टेस्ट, चैप्टर वाइज टेस्ट होंगे, पार्ट टेस्ट होंगे और एंड में हमारे फुल टेस्ट होंगे, राइट। नोट्स होंगे आपके पास क्लास खत्म होने के बाद अवेलेबल, पीडीएफ की फॉर्मेट में पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे क्लास के बाद। और जैसे ही चैप्टर खत्म होगा तो आपको एक प्रैक्टिस शीट मिलेगी हर चैप्टर की। हर क्लास के बाद एक प्रैक्टिस शीट हो गई तो क्लास मजबूत हो गई, हर चैप्टर के बाद एक शीट हो गई मिसलेनियस प्रॉब्लम्स की, तो पूरा चैप्टर आपका अच्छा हो जाएगा, ठीक है। और सवाल भी बहुत सेलेक्टेड डालूंगा, ऐसा नहीं है कि कोई भी सवाल उठा के डाल दिया, वो सवाल उठा के डालूंगा जिससे आपका वो चैप्टर इंप्रूव हो, आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो, है ना। सवालों के नेचर में भी फर्क होता है, तो अच्छे सवाल जो आपको सिखा सके वही सवाल डालने वाला हूं, ठीक है।
तो विजेता बैच की बाकी डिटेल्स जो हैं वो आप एप्लीकेशन पे जा करके देख लेना, है ना, बाकी और डिटेल्स भी वहां मिल जाएंगी, ठीक है। पावर बैच की बात करें, ड्रॉपर्स बैच की बात करें तो ये अप्रैल से चालू होगा, फिफ्टींथ अप्रैल से। JEE Main के सेकंड अटेम्प्ट के बाद बच्चों को समझ आ जाएगा कि हाँ उनको ड्रॉप करना है कि नहीं, तो वो इजीली कॉल ले सकते हैं और लेट मत करें, जिनको कॉल लेना है वो कॉल ले ही लें। पंद्रह अप्रैल से चालू होगा, दिसंबर फर्स्ट वीक में सिलेबस खत्म कर देंगे। बैच की वैलिडिटी लिखी है, क्लास का टाइम सुबह नौ बजे होगा, मंडे टू सैटरडे छः दिन क्लास होगी, संडे हम टेस्ट के लिए रख रहे हैं, ठीक है। हमारा सब्जेक्ट मैथ्स है, मैथ्स का ही कोर्स है power batch, online lectures, DPP solutions, ये सारी चीज़ें तो मिलेंगी ही आपको, है ना। चैप्टर शीट हर क्लास के बाद आपको डीपीपी विद सॉल्यूशंस, ठीक है। रामानुजन बैच क्लास ट्वेल्थ का बैच है, कैलकुलस बच्चों को बहुत परेशान करती है, कैलकुलस एकदम मक्खन करा दूंगा मैं आपकी, वेक्टर थ्री डी मस्त करा दूंगा, प्रोबेबिलिटी में एकदम आप मास्टरी कर जाओगे, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा। तो रामानुजन बैच में क्लासेस हमारी छः बजे होंगी, मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, और जो तीन दिन बचते हैं उनमें आपको प्रैक्टिस शीट करनी होगी, प्रैक्टिस शीट के सोल्यूशन दूंगा, राइट। एग्जाम तक आप इस बैच को यूज कर सकते हो, ठीक है। दस तारीख से हम बैच को शुरू करेंगे, टेंथ को मैं ओरिएंटेशन ले लूंगा, छह दिसंबर को बैच खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्या छह दिसंबर के बाद सर आप गाइड नहीं करोगे? बैच का सिलेबस खत्म होगा, मैं तो गाइड करता ही रहूंगा, कभी कुछ प्रैक्टिस सेशन करा दिया, आपसे बातचीत कर ली, मोटिवेट कर दिया, टेस्ट कराएंगे, ऑब्वियसली टेस्ट तो चलेंगे ही, ठीक है। जो हमारे टेस्ट होंगे सॉल्यूशंस के साथ आपको मिलेंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट भी होंगे, पार्ट टेस्ट भी होंगे और बाद में फुल सिलेबस टेस्ट भी होंगे, ठीक है। ऑनलाइन लेक्चर्स होंगे, पीडीएफ नोट्स क्लास के बाद, हर चैप्टर के बाद प्रैक्टिस शीट हर बैच में ही मिलने वाली है। बाकी और डिटेल्स के लिए आप एप्लीकेशन रैंक बडी पे जाकर के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है डाउनलोड करने के लिए, वहां पे आपको बाकी डिटेल्स मिल जाएंगी, ठीक है। देखो इन सब बैचेस को आप बाकी प्लेटफॉर्म के बैचेस के साथ कंपेयर ना करें, ठीक है। ये सारे बैचेस की जो प्लानिंग हुई है ये कोई एक दो दिन में प्लान नहीं हुई है, ये प्लानिंग छह सात महीने से हुई है। इसके अंदर जो मैं क्वेश्चंस की शॉर्ट टेक्निक्स डालने वाला हूं उसमें मैंने बहुत रिसर्च की है, मतलब एक साल तो ये लगा दिया कि हाँ बैच में क्या जाना चाहिए क्या नहीं जाना चाहिए, चैप्टर को कैसे पढ़ाना चाहिए, बच्चे तक कैसे ईजी करके वो बात मैं पहुंचा सकता हूं, तो बहुत प्लानिंग हुई है। तो किसी और प्लेटफॉर्म के साथ हमारे बैचेस को कंपेयर ना करें, सबके ही बैचेस अच्छे हैं, हैं किसी और के किसी और तरीके से अच्छे हैं, यहाँ पे मेरी प्लानिंग किसी डिफरेंट तरीके से है, ठीक है। तो जिनको बहुत सिंप्लीफाई करके अगर चाहते हैं कि हाँ बहुत सिंप्लीफाई करके कोई मुझे बता दे, हर चीज मुझे बता दे, क्वेश्चन मुझसे होने लग जाए, जेईई मेंस में मैं फोड़ दूं, जेईई एडवांस मुझे इजी लगने लगे, फिर ये बैचेस आपके काम के हैं, ठीक है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो शुरुआत में हम लोगों ने एक तो ये ईमेल आईडी ओपन की है, आप कोई भी मेल लिखते हो तो हम कोशिश करेंगे 24 आवर्स में आपको रिवर्ट बैक करें, रिस्पॉन्स करें। एक हम Whatsapp Number अवेलेबल करवा रहे हैं अभी के लिए, ये नंबर सिर्फ व्हाट्सएप के लिए ही अवेलेबल होगा, है ना। आप इस पर कॉल करेंगे तो क्या पता ना मिले, क्या पता ना उठाया जाए, क्योंकि शुरुआत में हम व्हाट्सएप और ईमेल सपोर्ट ही दे पाएंगे। कुछ समय के बाद मैं कोशिश करूंगा कि आप फ़ोन करके भी हमारी टीम तक पहुंच सको, ठीक है। और जो बैच के स्टूडेंट्स हैं उन तक तो क्या पता मैं भी फ़ोन करके पहुंच पहुंच जाऊं, है ना। उनको मैं कॉल करके पूछ सकता हूं कि हाँ भाई तुम्हारी पढ़ाई कैसे चल रही है, कोई डाउट है तो बताओ। तो बैच के स्टूडेंट्स को तो रैंडमली मैं खुद भी फ़ोन करके बात करूंगा उनसे, बच्चों को गाइड करूंगा और मल्टीपल टाइम्स ये करूंगा, है ना। कोई बच्चा अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो हंड्रेड परसेंट मैं बात करूंगा उससे, कोई बच्चा नहीं क्लास अटेंड कर रहा तो हो सकता है तब भी मैं बात करूँ, है ना। तो क्लास के बच्चों के साथ तो पर्सनली मैं रहूँगा ही कनेक्टेड, बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ भी हमारी टीम कनेक्टेड रहेगी। आपको कोई डाउट है तो आप आ, अपनी क्वारी रेज कर सकते हैं, ठीक है। मज़ा आएगा, मज़ा आएगा काफ़ी। देखो मैथ्स में मैं हमेशा कहता हूँ कि मैथ्स मुश्किल नहीं है, मैथ्स मुश्किल इसलिए लगता है क्योंकि आपके कुछ स्टेप्स मिसिंग है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको ग्यारहवीं मुश्किल लग रही है ना, तो नाइन टेंथ का जो कॉन्सेप्ट बेस है वो आपका मजबूत नहीं है। अगर ट्वेल्थ आपको मुश्किल लग रही है, इलेवेंथ नाइन टेंथ अच्छी थी, ट्वेल्थ मुश्किल लग रही है, तो इसका मतलब इलेवेंथ के कुछ कॉन्सेप्ट्स में आपका लोचा है, ठीक है। तो मैं हमेशा कहता हूं कि अगर स्टेप बाय स्टेप हर बात को कनेक्ट कर दिया जाए तो मैथ्स मुश्किल नहीं है, लैंग्वेज ऑफ नेचर है। JEE Main में अब मैथ्स पहले से इजी ही हो गई है, स्पीड चाहिए, शॉर्टकट्स हैं हमारे पास, कैसे हमें पेपर को अटेम्प्ट करना है, सारी बातें मैं क्लास के बीच में बच्चों को बताते हुए चलता हूं। तो जर्नी अमेजिंग होने वाली है। आ, बाकी तो ठीक है, अपनी पढ़ाई आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीनों बैलेंस करके ही चलनी है। हर क्लास मैं खुद लेने वाला हूँ, सारी क्लासेस मैं लूँगा, मेरी क्लासेस होंगी, है ना। ऐसा नहीं है कि दो तीन टीचर्स मिलकर क्लास लेंगे, नहीं, मैं खुद सारी क्लासेस लेने वाला हूँ। एक एक सवाल, एक एक बात मैं आप तक खुद पहुंचाऊंगा, एक एक चैप्टर मैं खुद पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं क्लास में, बाय बाय।